ये बात शुरू होती है मेरे कॉलेज एडमिशन के दिन से, जब मैंने उसे पहली बार कॉलेज कैंपस में देखा था। सॉरी, मैं बताना भूल गया, मेरा नाम संजय है। मैं एक टाटा मोटर्स कंपनी में काम करता हूं। अब यहां भी मेरे बहुत सारे दोस्त बन गई हैं, जिनके बारे में आपको फिर कभी और बताऊंगा। तो अब आते हैं मेरे पहले प्यार की कहानी पर। ये बात है सन 2020 की, जब मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में एडमिशन लेने के लिए दिल्ली गया था। हाँ जी, मैं भी इंडिया से ही हूं। जब मैं अपना एडमिशन कंप्यूटर साइंस में कराकर कॉलेज कैंपस देखने के लिए कैंपस में ही घूम रहा था, तो मैंने पहली बार उसको देखा। उसको देखकर मैं तो देखा ही रहेगा और वो कब वहां से चली गई मुझे तो पता भी नहीं चला। पर जब मुझे होश आया तो वो लड़की वहां से जा चुकी थी, पर उसका चेहरा और उसका फिगर मेरी आंखों के सामने ही घूमे जा रहा था। क्या बताऊं यारो, क्या हुस्न था उसका, और उसका फिगर तो बस पूछो ही मत। ये पूरा भरा हुआ गदरीला सा बदन जिसको देखते ही इंसान सब कुछ भूल जाए और बस रात को उसको याद करके पूरा बाथरूम गीला कर दे और उसके बाद भी मन शांत ना हो। यही कोई 36 इंच की छाती, 26 इंच की कमर और 34 इंच की उसकी बैक होगी। वापस कहानी पर आते हैं। जब मुझे होश आया तो वो वहां से जा चुकी थी, ना ही मुझे उसका नाम पता चला और न ही उसकी ब्रांच। पर अब हो भी क्या सकता था, मैं भी एडमिशन कराकर वापस घर आ गया क्योंकि क्लासेस अगले महीने से शुरू होने वाली थीं। अब मैं रोज दिन में 3 से 4 बार उसको अलग-अलग पोजीशन में इमेजन करके बाथरूम गीला करता था और बाकी की टाइम स्टोरी पढ़ता रहता। फिर वो दिन आ ही गया जब से क्लासेस स्टार्ट होने वाली थीं। मैं एक दिन पहले ही अपने हॉस्टल में आ गया। अपने रूम में सामान शिफ्ट करके गर्ल हॉस्टल के चक्कर काटने लगा कि शायद वो दिख जाए, पर किस्मत फूटी हो तो क्या कर सकते हैं। क्लासेस स्टार्ट होने के एक महीने तक वो मुझे नहीं दिखी तो मेरा दिल टूट गया। अब मैं और लड़कियों को देखने लगा। ऐसे ही कई दिन निकल पर मैंने उसको याद करके बाथरूम गीला करना नहीं छोड़ा। फिर अचानक दूसरे महीने में मुझे वो दिखी और मेरे दिल उसको देखकर फिर से बैठ गया। पर मैंने खुद को संभाला, सीधे उसके पास गया और उससे उसका नाम पूछा। उसने भी मेरी तरफ गौर से देखा और वो बिना कुछ बोले वहां से मुंह बनाकर वहां से चली गई। आज मैं बहुत खुश था, इसलिए मैंने अपने रूम पार्टनर के साथ पार्टी करी थी। अब मैं रोज उसको फॉलो करने लगा और बस उसको प्यार से दिखता रहता था। चाहे हो कैंटीन में जाए या कैंपस में, मैं बस उसको प्यार भरी नजरों से देखता रहता था। वो भी मुझे नोटिस करती थी, ये मुझे भी बाद में पता चला। ऐसा ही उसको देखते देखते 3 महीने निकल गए। उसके बाद एक दिन मैं दोबारा उसके पास गया और उससे उसका नाम पूछा। इस बार भी उसने मुझे गौर से देखा और कहा, मेरा नाम पायल है। मेरी खुशी का कोई ठिकाना नहीं था। उसकी आवाज सुनकर मानो मुझे जन्नत सी मिल गई हो।
फिर मैंने खुद को संभाला और उससे पूछा को वो कहाँ से है, क्योंकि उसकी ब्रांच का तो मुझे उसका पीछा करके ही चल गया था, पर वो बिना कुछ बोले वहां से चली गई। आज फिर हॉस्टल में पार्टी हुई। अब अगले दिन मैंने पायल को कॉलेज कैंटीन में चाय ऑफर की, उसने भी हाँ बोल दिया। फिर हमें साथ बैठ के चाय पी और इधर उधर की बातें की। इसी तरह हम रोज कैंटीन में ही मिले और बातें करने लगे, जिससे हम दोनों में दोस्ती हो गई। अब हम दोनों बाहर घूमने, दोस्तों के साथ पार्टी करने और फिल्में देखने भी जाने लगे। इस तरह फर्स्ट ईयर के आठ महीने गुजर गए। फिर एक दिन मैंने उसको साथ में फिल्म देखने के लिए चलने को बोला। वो एक रोमांटिक फिल्म थी। हम शाम को फिल्म देखने के लिए साथ में ही चल दिए। मैंने टैक्सी बुलाई और हम टैक्सी से मॉल पहुंच गए थे। मैंने टू टॉप कॉर्नर सीट्स ली और हम अंदर बैठ के मूवी देखने लगे। ये एक रोमांटिक मूवी थी। इंटरवल तक तो हम दोनों इसे ही बैठ के मूवी देखते रहे। फिर इंटरवल के बाद मैंने हिम्मत करके उसके हाथ पर अपना हाथ रख दिया। उसने कोई भी रिस्पॉन्स नहीं किया तो मेरी हिम्मत थोड़ी और बढ़ गई। थोड़ी देर तक ऐसे ही हाथ पकड़े रहने के बाद मैंने उसके हाथ को धीरे से दबाया तो उसने मेरी तरफ देखा और एक प्यारी सी स्माइल दी और कुछ नहीं कहा। बस फिर क्या था, मेरी हिम्मत और बढ़ती गई। फिर मैंने उसके कान के पास जाके धीरे से I love you बोल दिया। उसके इस पर कोई रिएक्शन नहीं दिया और चुपचाप मूवी देखने लगी। मैं भी उसका हाथ पकड़े मूवी देखने लगा। अब एक बहुत लंबा किस्सा सीन आया और मैंने उसके हाथ को जोर से दबा दिया और शायद वो भी समझ चुकी थी कि मैं क्या चाहता हूं, तो वो कुछ मेरी तरफ झुक कर बैठ गई। अब मेरा हाथ उसके हाथ को सहला रहा था और मैं फिर से उसके कान के पास गया और उसको गाल पर किस कर दी, जिससे वो एकदम हिल गई और मेरी तरफ देखने लगी। इससे पहले कि वो कुछ कहती, मैंने उसको लिप किस कर दी। उसने झटके से मुझे हटा दिया और मूवी देखने लगी, पर कुछ कहा नहीं। अब मूवी में एक और लिप किस्सा सीन आता है। इस बार मैंने फिर से उसके हाथ को दबाया तो उसने मेरी तरफ देखा। मैंने फिर से उसको लिप किसेस कर दी। ये था पार्ट वन। अगला पार्ट देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट में बताएं ये पार्ट कैसा लगा।